पांचवें चरण का चुनाव होना है 20 मई को और ऐसे में मुंबई और आसपास के इलाकों में इसकी तैयारियां जो हैं वो जोर से शुरू हो गई हैं। खासतौर पर मुंबई में बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से स्टार प्रचारक लगातार अपनी रैलियां जो हैं वो तेज रफ्तार से आगे बढ़ा रहे हैं। हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी हैं। बहुत स्वागत है सर आपका ABP न्यूज पर।
धन्यवाद।
क्या कहेंगे, अब चुनावी रैली में आप लगातार शामिल हो रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, आज क्रिकेट भी खेलते आप नजर आए, तो 400 पार के लिए पूरी तरह से कमर कस ली है भारतीय जनता पार्टी ने।
जी बिल्कुल, चार सौ पार का जो आंकड़ा है वो पूरा होगा। तीन चरण पूरे हो गए, चौथा चरण आज पूरा हो जाएगा और दो तीन चरणों में ही भारतीय जनता पार्टी 200 से ज़्यादा सीटें जीत रही है, भारतीय जनता पार्टी एनडीए मिलाकर, और बचे हुए चार चरणों में 200 से ज़्यादा सीटें निकलेंगी, ज़्यादा सीटों पर जीत होगी। और इस बार के चुनाव में जो एक बात सबसे महत्वपूर्ण है वो ये है कि राजनीतिक दलों की अपनी अपनी प्रचार की <clears throat> चीज़ें हैं, अपना अपना प्रचार करते हैं, अपनी उपलब्धियां बताते हैं, लेकिन देश की जनता ये मानती है कि मोदी जी के 10 साल के कालखंड में उन्होंने देश के लिए जो एक तपस्या की है, परिश्रम किया है, एक एक पल और एक एक क्षण देश के लिए लगाया है, तो देश की जनता स्वयं आगे आ रही है। क्योंकि मैं आज मुंबई में कल से हूँ, अब पहली बार मैं देख रहा हूँ कि हर वर्ग के लोग जो है आगे आ रहे हैं। और यहाँ भी जैसा शुरू में लगता था कि इतना समर्थन, लेकिन एक तरफा बहुत समर्थन है।
जी आ, क्या कहेंगे, पिछली बार मुझे याद है जब आप आए थे तो जो आ, फिल्म इंडस्ट्री के जो लोग हैं उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं उनसे मुलाकात की थी। जब आप ऑन ग्राउंड जा रहे हैं तो जो प्रवासी उत्तराखंडी अगर आपको मिलते होंगे उन पर उन तक अपनी बात पहुंचा पा रहे हैं आप?
नहीं, देखिए, प्रवासी उत्तराखंडी तो चूंकि उत्तराखंड का जो जनमानस है वो देश में कहीं भी रहता है तो वो हमेशा राष्ट्रवादी विचारों के साथ रहता है। और मोदी जी से चूंकि उत्तराखंड के लोगों का बहुत लगाव है और उनके हृदय में उत्तराखंड बसता है, तो इसलिए उत्तराखंड के लोग तो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट कोई संक, कोई शंका, किसी प्रकार का संशय नहीं है पूरी तरह से।
बिल्कुल। जी
लेकिन अन्य वर्ग के लोगों में भी, चूंकि मैं अभी इससे पहले उत्तर प्रदेश में था तीन दिनों तक, वहाँ भी मैंने देखा है, फिर मैं तेलंगाना भी गया था, वहाँ भी देखा, झारखंड में, बंगाल में, जहाँ भी, दिल्ली में, इस बार लोग स्वयं आगे आ रहे हैं। मतलब ये चुनाव थोड़ा अन्य चुनावों की तरह नहीं है, ये बहुत ऐतिहासिक इसमें जीत होगी।
जी जी धामी जी, आप देवभूमि से आते हैं, लेकिन देवों पर लगातार टिप्पणी की जा रही है। महाराष्ट्र की राजनीति की बात करें, संजय राउत लगातार टिप्पणी कर रहे हैं, उद्धव ठाकरे कहते हैं कि भाजपा से राम को मुक्त कराना है, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, <clears throat> सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिन बाला साहब ठाकरे शिवसेना के संस्थापक रहे, उन्होंने राम मंदिर के लिए बहुत संघर्ष किया और वो चाहते थे राम मंदिर बने। लेकिन कुछ लोग जो कांग्रेस पार्टी है या महाआघाड़ी गठबंधन जो बना है, उस गठबंधन उस गठबंधन में ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमेशा भगवान राम का, सनातन का, राम मंदिर बनने का विरोध किया है, आज तुष्टीकरण की राजनीति कहिए या वोट बैंक की राजनीति कहिए या मजबूरी कहिए, उसमें उद्धव जी उन्हीं के साथ चले गए हैं।
हम्म। अच्छा।
तो आ, मुझे ऐसा लगता है कि जिस प्रकार से वो हिंदू सम्राट थे <clears throat> बाला साहब ठाकरे जी, उनकी आत्मा जरूर बहुत दुखी होगी कि उनके पुत्र ने वो काम कर दिया जिस पर जिंदगी भर उन्होंने जिसके लिए संघर्ष किया।
हम्म। जी जी। जी। जी जी। धामी जी, महाराष्ट्र कांग्रेस के एक प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले, वो कहते हैं कि जब हम कांग्रेस सरकार में आएगी तो राम मंदिर का शुद्धिकरण करेंगे वो, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, कांग्रेस एक तो कभी सत्ता में नहीं आने वाली है, इस बार मोदी जी आने वाले हैं, देश की जनता ने तय कर लिया।
जी।
और कांग्रेस पार्टी राम मंदिर के हमेशा विरोध में रही है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट में बड़ी बड़ी वकीलों की फौज खड़ी करती रही है, राम मंदिर के रास्ते में रोड़े अटकाती रही है।
हम्म। हम्म।
इस बार जब उनको प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण भेजा गया तो वो निमंत्रण देकर भी वहां नहीं पहुंचे।
जी।
अब मीन मेख निकाल रहे हैं और पूरा देश, राम भक्त, राष्ट्र भक्त, सबके अंदर एक खुशी की लहर है।
जी। जी।
क्योंकि मैं भी अयोध्या <clears throat> प्राण प्रतिष्ठा के बाद दो बार मैं होके आ गया हूँ और प्रत्येक दिन एक लाख से भी ज्यादा लोग आज भी जो है वहां दर्शन कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी।
खुशी की लहर देश के अंदर है कि पूरे राम भक्तों को, राष्ट्र भक्तों को लगता है कि त्रेता युग के बाद फिर से हमको राम युग में जीने का अवसर मिला है और ये मोदी जी के नेतृत्व के कारण हुआ है।
जी।
उन्होंने इनिशिएटिव लिया, काम किया और भगवान राम का भव्य दिव्य मंदिर बनकर तैयार हो गया, आगे बन रहा है और प्राण प्रतिष्ठा भी हो गई।
जी जी जी।
इस बार पहली बार <clears throat> सैकड़ों वर्षों के बाद भगवान राम अपने जन्मदिन रामनवमी पर अपने महल में थे।
शुद्धिकरण की बात करते हैं कांग्रेस के नेता राम मंदिर।
देखिए, उनको अपने आचरण में, अपने मनों में, अपने विचारों में स्वयं पहला शुद्धिकरण स्वयं का करना होगा, है ना।
हम्म। जी जी।
अपना शुद्धिकरण करें, देश के प्रति जो है उनकी भावना होनी चाहिए।
हम्म।
वो हमेशा देश में रहकर विदेशी शक्तियों के साथ मिले रहते हैं, उनके बयान आते हैं और देश मोदी जी की बुराई करते करते वो देश की बुराई करने लगते हैं।
जी। हम्म।
उनकी पार्टी के लोग, उनके गठबंधन के लोग सनातन को किस प्रकार से मलेरिया कहते हैं, डेंगू कहते हैं, वायरल फीवर कहते हैं, तमाम प्रकार से अपमानित करने का काम करते हैं। और गठबंधन में कांग्रेस भी है, अन्य दल भी हैं, उसी दल से बयान आते हैं, लेकिन कोई भी जो है उनका खंडन भी नहीं करता है।
जी जी।
तो ये देश की जनता भली भांति जानती है, इनका दोहरा चरित्र है।
जी।
ये केवल कह रहे हैं, इसलिए इनकी कार्यशैली पर किसी को विश्वास नहीं है।
जी। महाराष्ट्र में जो चुनाव प्रचार हो रहे हैं, आप लोगों का नारा है 400 पार, इनका नारा है कि इस बार बीजेपी तड़ी पार, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, <clears throat> तड़ी पार जनता इन्हीं को बनाएगी और मोदी जी को सत्ता सौंप रही है जनता और चूंकि कोई विकल्प नहीं है। देखिए, देश के अंदर ये लोगों ने भले ही गठबंधन बना लिया है, ये गठबंधन इनका सरकार बनाने का गठबंधन नहीं है। अपने अपने छोटे छोटे जो इनके दल हैं अलग अलग स्थानों पर अलग अलग राज्यों में अपने परिवारों को बचाने का, अपनी पार्टियों के अस्तित्व को बचाने का, अपने भ्रष्टाचार को छुपाने का ये गठबंधन है। इसलिए देश की जनता मजबूत सरकार चाहती है और ऐसी सरकार नहीं चाहती कि जो पांच साल में दस प्रधानमंत्री बना दें।
जी जी। जी जी जी। इनके पास प्रधानमंत्री पद के लिए चेहरा भी नहीं, लेकिन एक सवाल मेरा ये है कि जो एमआईएम के नेता हैं owaisi, वो कह रहे हैं कि जब भाजपा जीतेगी तो संविधान खत्म कर देगी और यही बात इंडिया अलायंस भी कहती है। संविधान कैसे खत्म हो सकता है अगर कोई 400 पार आ रहा है, आप समझाएं।
देखिए, बिल्कुल ये भ्रामक बात है और संविधान समाप्त होने जैसी बात ही नहीं है। मोदी जी, भाजपा, एनडीए सबका संविधान पर आस्था है, विश्वास है और 400 के आसपास तो आज भी भारतीय जनता पार्टी और एनडीए का समर्थन मोदी जी के साथ है सरकार में, लगभग लगभग उतना है। और <clears throat> 400 पार इसलिए कहा है, इसलिए देश की जनता से अपील की है कि जो मजबूत जो फैसले लिए गए हैं उनको आगे बढ़ाना है, विकसित भारत का संकल्प आगे बढ़ाना है, गरीब कल्याण की, सुशासन की जो योजनाएं हैं उनको धरातल पर उतारना है, भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ति बनाना है, सैनिकों का सम्मान बढ़ाना है, मातृशक्ति का उत्थान करना है, जो योजनाएं चल रही हैं उनको और तेजी से बढ़ाना है, भारत दुनिया का नेतृत्व करने वाला भारत बने, सिरमौर भारत बने, इसलिए जो है 400 पार का नारा दिया है। और <clears throat> ये केवल लोगों को भ्रम में डालने की बात है कि संविधान बदल देंगे। मोदी जी ने गुजरात में मुख्यमंत्री रहते हुए पहली बार संविधान दिवस मनाने की प्रथा शुरू करी। आरक्षण खत्म कर देंगे कहते हैं, आरक्षण के मोदी जी बड़े पैरोकार शुरू से रहे हैं और लेकिन मोदी जी जो धार्मिक आधार पर इन्होंने कर्नाटका में, संयुक्त आंध्रा में जो आरक्षण एक वर्ग विशेष के लोगों को दिया, उन्होंने कहा कि हम देश के अंदर एसटी, एससी और ओबीसी को <clears throat> उनके साथ इस प्रकार का भेदभाव नहीं होने देंगे, उनके आरक्षण में किसी प्रकार की जो है एक तरह से पीछे से कोई खिड़की नहीं खुलने देंगे। इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े, मोदी जी ने कहा कि जब तक मैं जिंदा हूं मैं ये नहीं होने दूंगा। इसलिए ये दोहरा चरित्र आरक्षण खुद ये लोग जो है, जो संविधान ने जो व्यवस्था की है उसको बदल रहे हैं, उसके साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं।
जी, मैं एक आखिरी सवाल लूंगी। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष हैं राज ठाकरे, वो कह रहे हैं कि जब तक प्रवासी मुंबई में आते रहेंगे मुंबई का विकास नहीं होगा, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, इन लोगों की हमेशा से सोच रही है देश के अंदर इस प्रकार के जो क्षेत्रीय दल हैं हमेशा लोगों के बीच में भेदभाव करते रहे हैं, लोगों को आपस में एक दूसरे से लड़ाते झगड़ाते रहे हैं और एक वोट अपना सुनिश्चित करते रहे हैं। लेकिन अब देश के अंदर देखिए <clears throat> एक समरस देश माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में बन रहा है, समरस, शक्तिशाली, सबका एक साथ समन्वय हो और कोई देश के अंदर भेद न हो, एक भारत श्रेष्ठ भारत हो, उसके लिए एक राज्यों के से दूसरे राज्यों को लगातार मिलाने का काम, उनके सम्मेलनों का काम, आज पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, अटक से लेकर कटक तक, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, पूरा देश एक होकर एक भारत श्रेष्ठ भारत की जो संकल्पना है, परिकल्पना है, उसको साकार करने के लिए आगे बढ़ रहा है। लोग इनके अब झांसे में आने वाले नहीं हैं।
तो यूसीसी का मुद्दा भी वोटों पर प्रभाव जरूर डालेगा।
यूसीसी देश की जरूरत है। एक तरफ हम यूसीसी की बात कर रहे हैं, उत्तराखंड में यूसीसी विधेयक बन चुका है। उत्तराखंड देश का पहला राज्य बन गया कि जहां से यूसीसी की गंगा अब निकली है। और हमारी पार्टी ने माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में देश के सामने संकल्प पत्र जो प्रस्तुत किया है, उसमें संकल्प है कि यूसीसी देश के अंदर लागू होगा और देश आज यूसीसी चाहता है, आधी आबादी का पूरा कानून चाहता है। और दूसरी तरफ जो कांग्रेस का घोषणा पत्र होता है तो वो कहते हैं पर्सनल लॉ लागू करेंगे, शरिया कानून लागू करेंगे। तो फर्क लोगों की स्वयं समझ में आ रहा है और देश अब आगे बढ़ चुका है, मोदी जी के नेतृत्व में कदम बढ़ा चुका है, अब रुकने वाला नहीं है।
तो कुल मिलाकर आप कह रहे हैं कि 400 पार होने से कोई नहीं रोक।
हाँ, निश्चित रूप से बिल्कुल उत्साह से, उमंग से और जो है पूरे जोश से।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए।